Hello friends, how are you. आज मैं आपको english grammar में part of speech के बारे में बताने वाला हूँ। Part of speech जो कि आठ प्रकार के होते हैं, इन सब के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे। Part of speech यानी वाक्य भेद क्या है, अर्थात किसी भी वाक्य को लिखने या बोलने के कुछ शब्दों के समूह को जब व्यवस्थित करके लिखते हैं जिससे उनका अर्थपूर्ण वाक्य बनता है, उन सभी अलग-अलग शब्दों को अलग-अलग नाम से पुकारते हैं जिन्हें part of speech कहते हैं। इनकी संख्या आठ है। Number one noun, number two pronoun, number three verb, number four adjective, number five adverb, number six preposition, number seven conjunction, number eight interjection. अब हम एक एक करके सबके बारे में अलग से बात करेंगे। नंबर वन है noun. Noun मीन्स होता है संज्ञा। इसकी डेफिनेशन है the noun is the name of a person, place और थिंग, अर्थात किसी भी व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे man, woman, horse, Kanpur, table, Delhi, Ram, Sita आदि। नंबर टू Pronoun अर्थात सर्वनाम। इसकी डेफिनेशन है the word which is used in place of a noun is called pronoun, अर्थात जो शब्द संज्ञा के स्थान पर लिखे जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं, जैसे ही, सी, इट, दे आदि। Number three verb. Verb means क्रिया। इसकी डेफिनेशन है the word which denotes an action और state is called a verb. जिस शब्द से किसी कार्य का होना या करना या स्थिति प्रकट हो उसे क्रिया कहते हैं। इसके एग्जाम्पल हैं read, go, come, run, play आदि। नंबर फोर Adjective. Adjective कहते हैं विशेषण को। इसकी डेफिनेशन है the word which qualifies a noun और pronoun is called an adjective, अर्थात जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। जैसे bad, good, clever, dirty, gentle, rude आदि।
फाइव है Adverb. Adverb कहते हैं क्रिया विशेषण को। इसकी डेफिनेशन है the word which add something to the meaning of a verb, an adjective or another adverb is called an adverb. अर्थात जो शब्द किसी क्रिया या विशेषण या किसी अन्य क्रिया विशेषण के संबंध में अधिक जानकारी देता है उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे fast, quickly, regularly, slowly, quietly, loudly आदि। नंबर सिक्स, Preposition अर्थात संबंध बोधक अव्यय। इसकी डेफिनेशन है a preposition is a word used before a noun or pronoun to show its relationship to some noun or pronoun given in sentences. अर्थात संबंध बोधक अव्यय वह शब्द होता है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम से पहले प्रयुक्त होकर उसका संबंध वाक्य में दिए अन्य संज्ञा व सर्वनाम से प्रकट करता है, जैसे on, from, in, at, of, with आदि। सेवन नंबर है Conjunction. Conjunction कहते हैं संयोजक को। संयोजक कह मतलब जोड़ना किसी एक सेंटेंस से दूसरे सेंटेंस को। एक कंजक् इसकी डेफिनेशन है a conjunction is a word which joins two words, clauses और सेंटेंसेस। अर्थात संयोजक वह शब्द होता है जो किन्हीं दो शब्दों, उपवाक्यों अथवा वाक्यों को जोड़ता है, जैसे and, but, because, if, therefore, still आदि। ये सभी Conjunction है। नंबर एट, Interjection. Interjection कहते हैं विस्मयादि बोधक अव्यय। इसकी डेफिनेशन है an interjection is a word which expresses sudden feeling or emotions. अर्थात जो शब्द हृदय में अचानक उठने वाले भावों एवं संवेदनाओं को प्रकट करता है उसे Interjection कहते हैं, जैसे अलास, हुर्रा, ब्रेवो, ओह, श आदि। आठ, part of speech के अतिरिक्त वाक्यों में ए, एन तथा दा का प्रयोग होता है, जिन्हें आर्टिकल्स कहते हैं। वास्तव में ये एक प्रकार के डिमोनेस्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स का ही कार्य करते हैं। Thank you.